नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं 19 दिसंबर 2022 के बारे में। 19 दिसंबर 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन बना सकते हैं। सोमवार का दिन रहेगा, सप्ताह की शुरुआत रहेगी और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहाँ पर जाता हुआ नजर आएगा। आज के इस दिन में देखा जाए तो डेफिनेटली आप सभी को कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ को लेकर के थोड़ी सी परेशानी महसूस हो सकती है या थोड़ा सा स्ट्रगल महसूस हो सकता है चीज़ों को करने में, चीज़ों को अच्छा करने में। बट कहीं ना कहीं आप पूरी कोशिश करके चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश करेंगे और अच्छे लेवल पे आपको सक्सेस भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। मतलब कि परेशानियां हैं, थोड़ा सा स्ट्रगल है, पर स्ट्रगल के बाद एक अच्छी सक्सेस यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलती है और यही खासियत है आज के इस दिन की। आज के दिन में एनर्जी बहुत अच्छी है, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, आपके अंदर पावर अच्छी होनी चाहिए और किसी भी काम को करने के लिए पूरी शिद्दत आपको आज के दिन लगानी है, उसी से आपके अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेंगे। हालांकि एंड रिजल्ट जो है दिन का वो डेफिनेटली अच्छा दिखाता है, इसीलिए दिन में नेगेटिविटी के कंपैरिजन में पॉजिटिविटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और आज के दिन में कई सारे ऐसे मौके मिलेंगे आपको जहां पर आप अपनी चीज़ों को अच्छा कर सकते हैं, अपनी चीज़ों को अच्छे लेवल पे बैलेंस कर सकते हैं। पेशेंस थोड़ा सा रखना है आप सभी को, पेशेंस बना के चलिएगा, जल्दबाजी किसी चीज़ की मत करिएगा और धीरे धीरे हर एक चीज़ को बैलेंस करने की कोशिश करिएगा, तो वहां पर आपको डेफिनेटली एक अच्छा रिजल्ट देखने को ज़रूर मिल जाएगा। आज के इस दिन में दो तीन चीज़ों को लेकर के बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। पहली चीज़, आपको किसी भी तरह के पार्टनरशिप के काम में अगर आप इन्वॉल्व हैं तो वहां पर आपको सावधानी रखनी है। दूसरी चीज़, आपको किसी भी तरह की साइन करने से पहले दो बार सोचना है और किसी भी डॉक्यूमेंट को साइन करने से पहले दो बार सोच के समझ करके ही साइन करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर देखी जाए तो आज के इस दिन में आप सभी को किसी भी तरह के काम में गिव अप नहीं करना है, पूरी तरह से 100% डेडिकेशन देना है और उसके बाद पॉजिटिव अप्रोच के साथ उस काम को करने की कोशिश करनी है। टारगेट पूरे होने के चांसेस आज काफ़ी ज़्यादा अच्छे बनते हैं। आज के दिन में एक अच्छी सक्सेस यहाँ पर मिल सकती है, एक अच्छा आप अपना बैलेंस बना सकते हैं दिन का, इस तरह का योग यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। तो इसीलिए धीरे धीरे दिन को अच्छा करने की कोशिश करिए और धीरे धीरे आप अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश करिएगा एंड देखिएगा कि कितना शानदार दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है।
रिलेशनशिप में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शानदार दिन दिखाई देता है। रिलेशनशिप में भी एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को बैलेंस कर सकते हैं और साथ ही साथ एक अच्छा यहाँ पर आप कह सकते हैं कि बॉन्ड बन सकता है पार्टनर्स के बीच में। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। अपने दिल की बात समझाना चाहते हैं किसी को तो वो यहाँ पर आप समझाना समझा सकते हैं। दोस्तों के बीच में कोई अनबन है तो वो उसे सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर। और पारिवारिक रिश्तों को अच्छा करने के लिए भी आज का दिन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी दिखाई देता है। तो इसीलिए आज के दिन में आपके पास कई सारे ऐसे मौके रहेंगे जहां पर रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है और आप एक अच्छे लेवल पे इस दिन को बैलेंस कर सकते हैं। यहीं पर देखा जाए सेहत के मामले में भी डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा शानदार दिन यहाँ पर दिखाई देता है। आज का ये दिन सेहत के मामले में भी आपको कहीं ना कहीं पॉजिटिव अप्रोच देता हुआ दिखाई देता है। अगर आपको कोई बीमारी है तो रिकवरी होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे बनते हैं। कोल्ड कफ फीवर से अगर आप गुजर रहे हैं तो वो यहाँ पर सही होने के चांसेस बनते हैं। और साथ ही साथ आज के दिन में थोड़ा सा ज़्यादा काम होने की वजह से या हेक्टिक शेड्यूल होने की वजह से परेशानी हो सकती है, बट उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत आराम से अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करनी है और माइंड को शांत रख करके आप अपने काम पर फोकस करेंगे तो शायद ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। देश और दुनिया की यहाँ पर बात कर लें तो देश और दुनिया में भी कहीं ना कहीं छोटे छोटे हादसे हो सकते हैं। छोटी छोटी चीज़ों को लेकर के कोई ना कोई परेशानी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। एंड यही प्रार्थना करता हूँ ईश्वर से कि कोई बहुत ज़्यादा बड़ी परेशानी देखने को ना मिले, कोई बड़ी दिक्कत यहाँ पर देखने को ना मिले। बट छोटी छोटी दुर्घटनाएं या छोटी छोटी ऐसी चीज़ें जो कि कहीं ना कहीं मानसिक तनाव पैदा करे, इस तरह की योग यहाँ पर ज़रूर बनाती है। आज के इस दिन में राशियों के मामले में देख लिया जाए तो मेष राशि के लिए बहुत ही ज्यादा शानदार दिन यहाँ पर दिखाई देता है। कर्क राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन है। सिंह राशि के लिए बहुत अच्छा दिन है यहाँ पर। उसी तरह से वृश्चिक राशि वालों को भी कहीं ना कहीं बेनिफिट्स मिलते हुए दिखाई देते हैं और मीन राशि के लिए भी एक नई शुरुआत के लिए बहुत ही ज्यादा शानदार दिन यहाँ पर दिखाई देता है। नंबर्स में यहाँ पर बात कर लूँ तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच और नंबर आठ के लिए दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहाँ पर देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, D, F, G, M, N, K, P, R, S, V और डब्ल्यू, आप सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर से ही प्रार्थना करता हूं कि आप सभी का दिन शानदार जाए और आप सभी का आने वाला साल भी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत रहे। ग्रहों की चाल के हिसाब से देखा जाए तो आपका ये जो आने वाला साल रहेगा ये डेफिनेटली बहुत अच्छा साल है। कई सारी चीजें लेकर के आ रहा है आप सभी के लिए, कई सारी अपॉर्चुनिटीज देखने को मिलेंगी और हर एक चीज में आप अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए तो काफी ज्यादा शानदार साल रहने वाला है। तो अगर आप स्टूडेंट्स हैं और अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आज के दिन अगर आपका जन्मदिन है तो आने वाला साल आपके लिए शानदार मौके लेकर के आ रहा है। उन मौकों का फायदा उठाइए और अपने एजुकेशन को ग्रो करने की कोशिश जरूर करिएगा, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे।
अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक उपाय के बारे में। कौन सा वैदिक उपाय करना है जिससे कि आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिले, आपका काम अच्छे से बनता रहे और किसी तरह की परेशानी यहाँ पर देखने को ना मिले। आज के दिन में स्पेशली रिलेशनशिप अगर आप और स्ट्रांग करना चाहते हैं और पैसों के मामले में अपने आप को बहुत अच्छा करना चाहते हैं, फाइनेंशियली क्रंच से दूर होना चाहते हैं, कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हैं और जीवन की किसी भी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं, मानसिक तनाव से मुक्ति पाना चाहते हैं, तो आज का ये दिन आप सभी के लिए बहुत खास होने वाला है। आप सभी को क्या करना है आज के इस दिन में, सबसे पहले तो आप सभी को शिव जी की आराधना करनी है, ओम नमः शिवाय का जाप करना है और अगर पॉसिबल हो पाए घर के आसपास शिवलिंग है तो आप जाकर के जल जरूर चढ़ा करके आए, बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आज के दिन में क्या करिएगा, येलो कलर का इस्तेमाल जरूर करिएगा, पीले कलर के वस्त्र धारण कर सकते हैं, हल्दी का टीका आप माथे पर लगा सकते हैं, उससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। और घर के शाम को दिया बत्ती के समय, शाम को आरती के समय घर के मंदिर में या फिर घर के पूर्व दिशा की तरफ आपको क्या करना है, एक कपूर जरूर जलाना है और कपूर से आरती करनी है अपने भगवान की। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में जो वैदिक रेमेडीज में अगर हम एंजल नंबर की बात करते हैं यहाँ पर, तो वो कौन सा रहेगा नोट कर लीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा शानदार नंबर है और फाइनेंशियली स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा नंबर रहेगा। आज का नंबर है यहाँ पर 4440। किसी चीज़ की शुरुआत करनी है 4440 करके फिर आप शुरू करिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और साथ ही साथ आज के दिन में अगर आप सभी इस नंबर को एक येलो कलर के पेपर के ऊपर लिख दें या फिर कहीं पर भी लिख के उसके ऊपर हल्की सी हल्दी डाल दीजिएगा और फिर अपनी मनोकामनाएं बोलते रहिएगा, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में जो मैजिकल टाइम रहेगा ये कौन सा रहेगा नोट कर लीजिएगा प्लीज। 11:30 मॉर्निंग ग्यारह बजकर तीस मिनट से लेकर के एक बजे तक का समय काफ़ी ज़्यादा शानदार समय दिखाई देता है। इस समय में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो वहां पर आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन का जो मैजिकल अफर्मेशन यहां पर रहेगा ये भी काफ़ी ज़्यादा शानदार है, नोट कर लीजिएगा प्लीज़ आज का affirmation. Today I will focus on what makes me feel good, ये आपको बोलना है। Today I will focus on what makes me feel good, मतलब कि आज मैं उन सभी चीज़ों के ऊपर फोकस करूंगा जो मुझे खुशियां देती है, जो मुझे अच्छा महसूस कराती है, मैं उनके ऊपर आज के दिन ज़्यादा ध्यान देने का प्रयास करूंगा, ये आपको बोलना है। और फिर देखिएगा कि कितनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें अट्रैक्ट होती है, कितना सारा अच्छा अच्छा दिन आपका जाता हुआ दिखाई देता है और कैसे नेगेटिविटी आपसे दूर होते हुए जाती है। उम्मीद करता हूं कि आप शानदार दिन देखेंगे आज का और किसी भी तरह की परेशानी से अपने आप को दूर रखने की कोशिश ज़रूर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।